आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरुपा इस्तित पश्मी उत्त प्रदीश और उत्राखंड प्रभारी शम्शुदीन राइम के आवास पर अपने सैकडो समर्थकों के साथ बस्पा जोईन कर ली सुबोध राकेश ने बताया कि छेत्र की जनता की काफी दिनों से मांग थी कि वो बस्पा जोईन कर ले विधान सभाजवालापूर से भाजपा उमीदवा देवेंदर प्रदान ने जनसंपर का भियान चलाया इसकी शिरुवात कुतुबपूर से हुई गाउद गाउँ स्वागत कारिकरम रहा जिसमें सैकडो गाडियों के साथ गाउँ गाउँ में जनसंपर क किया गया और केंद सरकार और राज सरकार के कार को जनता के सामने रखा गया प्रद्प्याशी तो मैं अभी इने बार जनता भाज़ेंगे तो अभी टाइम असम प्रदासी से भी गोशिप करेगा संगतन वह अलग चीज है तो चिनाओं नस्दीक आते ही दल बदलने का दोर शिरू हो जाता है और उत्रा खन के जौळापूर में भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला है जहां विधान सभा जुअलापुर से भाच्वा उमीद्वार देवेंद प्रधान ने जनसंपर का भियान चलाया है और इसकी शुरुवात कुतुपुर से की गई है और गाओ गाओ जाकर उनके स्वागत भी किया गया जिसमें सैक्डो गाडियों के साथ साथ गाओ में जनसं सैनी के साथ एक बैठक आयोजित की जिसमें ग्रामीडों ने गाओं में पानी की निकासी की समस्या को लेकर बात की वहीं वरिष्ट भाजपानेता मुनीश सैनी ने कहा कि गाओं की पानी की निकासी की समस्या तीन दिन में निस्तारड कर दी जाएगी तो उसके लिए मेरे दुआरा निवेदर किया गया माने ओफजिला दिकारी चीजिए तो उन्होंने मुझे आस्वत किया कि दो से चार दिन के इंदर इस पानी की निकासी को कड़ा देंगे और उसके बाद जो क्यों कि मैं चाहता हूं किसी तरह का कोई विवाद ना हो हमारे तो पांच आज भी इदर सो जाएंगे तो उसी के लिए तो समस्याओं के बारे में बताया गया है मुल्दासपूर से ये खबर सामने आ रही है जहां पे लोग समस्याओं के सामना कर रहे हैं और जो राजनीतिक दल के लोग होते हैं जितने भी चिनाओं के वक्त जनता से एक बैठक करी है जिसमें ग्रामीडों ने गाओं में पानी की निकासी के समस्याओं को लेकर बात कही है और वरिष्ट भाजपनेता मुनीश हुसैनी ने कहा है कि गाओं के पानी के निकासी के समस्या तीन दिन में निस्तारण कर दिया जाएगा हल कर दिया जाएगा लोगो निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर विजय कुमार जोगदंडे ने विधान सभा चौबटा खाला के अंतरगत विकास खंड एकेश्वर के पोलिंग बूद के स्थलियन निरिक्षड किया उन्होंने बिलो सिपंजिकरत मताताओ और नए वोट्रों की जानकारी लेते हुए निर्देशित किया कि घर घर जाकर नए मतदाताओ का फॉर्म छे भरवा कर उनके नाम निर्वाचक नामावली में दर्ज करना सुनिश्चित करें वहीं राज किये प्राथमिक विद्याले रिंगवाडी की बिलो बीरादेवी ने छेतर बड़ा होने की समस्या से जुलादिकारी को अवगत कराया तो चुनाव नजदीक है और इससे पहले ही जितने भी वोटर है और नए वोटर है उनकी तरफ ध्यान दिया जा रहा है की पौडी गड़वाल से ये खबर सामने आई है पौडी गड़वाल के जिला निर्वाचन इधिकारी डॉक्टर विजय कुमार जोगदंडे ने विधान सभा चौबट्टा के अंतरगत विकास खंड एकेश्वर के पोलिंग बूत का सलिय निरिक्षड किया उन्होंने बिलो से पंजिकरत मतदाताओ और ने मतदाताओ की जानकारी लेते हुए निर्देशित किया कि घर घर जाकर ने मतदाताओ का फौर्म भरवा कर उनके नाम निर्वाचन नामावली में दर्ज कराना सुनिशित करा जाए राज की अफरात मिध्विदियाल है रिंगवाडी की बिलो बिरादीवी ने छेत्र बड़ा होने की समस्याक से जिलाधिकारी को अबगत कराया है कि छेत्र बड़ा है जिस वजह से इन सब कामों में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है नरेंद्र नगर विधान सभा के पूर्व विधायक ओम गोपाल रावत ने जनसमवाद सभा और रैली का आयोजन किया जहां दूर दूर से ग्रामीड छेत्रों से हजारों की संख्या में लोग रैली स्थल पर पहुँझे वहीं से जनसमवाद रैली में छेत्र के पूर्व विधायक ओम गोपाल रावत ने अपने संबोधन में कहा कि 2022 में नरेंद्र नगर विधान सभा से पहला चुनाव लड़ा और 2007 में विधायक बने और खंडूरी सरकार का हिस्सा रहे ओम गोपाल ने साफ शब्दों में कहा कि वो भारती जनता पार्टी के सपाही है विधा पसक्ला के लिए ये जन्ट संबाद इच्षोय कहा और लोगों कई है कि हमारा जन्पटी नीजी कैसा हो हम ऐसे जनपड़ी मिली को जो सब के साथ संबाद अस्ताबिक करें व्यवहारी को खेतर का विकास कर सके इसके लिए लोगों को पूछा गया तो वोम गोपाल रावत ने जब पूछा तो लोगों ने दोनों हाथ कड़ा करके उनका समर्तन किया है लिश्य तोर पर चु अगरवाल महासभा का अधिवेशन राजसान के खाटू श्याम में चल रहा है जिसमें देश के 27 राज्य एवं 6 केंदर शासिक प्रदेशों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया उत्राखंड प्रदेश का प्रतिनिधित्व अगरवाल महासभा प्रदेश अध्यक्ष नवनीत गरग ने किया इस अधिवेशन में उत्राखंड राज्य के विकास नगर निवासी नवनीत गरग को अगरवाल महासभा का अधिवेशन आयोजित किया गया आपको बता दे कि अधिवेशन राजस्थान के खाटू श्याम में चल रहा है जिसमें देश के 27 राज्य और 6 के इंदुशासित प्रदेशों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया है उत्रखंड प्रदेश का प्रतिनिधित्वा अगरवाल महासभा प्रदेश अध्यक्ष नवनीत गरग ने किया है और इस अधिवेशन में उत्रखंड राज के विकास नगर निवासी नवनीत गरग को अगर रतन से सम्मानित करने के बाद भी कई गई है सितार गंज तहसील को नई मंडी सित आवासों में शिफ्ट कर दिया गया था नए भवन की मांग को लेकर कई बार पत्र लिखे गए छेत्र विधायक गौरव वहुगुडा से तहसील कर्मचारियों ने बात की जिसको लेकर विधायक ने पूर्व सीम त्रिवेंडर सिंग रावत को अवगत कराया वर्तमान सीम पुषकर सिंग धामी ने चार करोड रुपे नए भवन के लिए स्वीकृत किये साथ ही विधायक ने सीम का भार भी व्यक्त किया है उत्रखन की खबरों में फिलाहा लिता ही तमाम खबरों के लिए देखते रही प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरुका